नमस्कार, मैं अशोक विश्वकर्मा hindi parakh में आपका स्वागत है। आज के विषय है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जीवन परिचय और उनकी रचनाएं। जेएसएससी हिंदी पेपर टू से संबंधित वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से आप देख सकते हैं। आइए जानते हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जीवन परिचय। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का जन्म 15 सितंबर 1927 ईस्वी को उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में हुआ और इनका निधन 23 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी को नई दिल्ली में हुआ। इनके पिता का नाम है विश्वेश्वर दयाल। सर्वेश्वर की माँ जालंधर में गर्ल्स हाई स्कूल में शिक्षिका थी और इनकी पत्नी का नाम है विमला देवी। तो इनका जन्म कहाँ हुआ? उत्तर प्रदेश के बस्ती जिले में हुआ और 15 सितंबर उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी को, और इनकी मृत्यु होती है 23 सितंबर उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी को नई दिल्ली में। इनके पिता का नाम हुआ विश्वेश्वर दयाल सक्सेना और इनकी माँ जालंधर में गर्ल्स हाई स्कूल में शिक्षिका थी। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की बहन का नाम है यशोदा देवी। जब सर्वेश्वर बस्ती के राजकीय हाई स्कूल के नवम कक्षा के छात्र थे तो उन्हें राजनीतिक गतिविधियों में लिप्त रहने के कारण कॉलेज से निकाल दिया गया। इसके बाद सर्वेश्वर को एंग्लो संस्कृत हाई स्कूल बस्ती के प्राचार्य चक्रवर्ती ने अपने स्कूल में एडमिशन ली। सर्वेश्वर जी के पिता विश्वेश्वर दयाल ने बड़ी मेहनत से मालवीय रोड स्थित अनाथालय के पास एक छोटा सा घर बनवा लिया। इस दौरान सर्वेश्वर की मां का तबादला बस्ती से बांसगांव जनपद गोरखपुर फिर वाराणसी हो गया। सर्वेश्वर भी अध्ययन के लिए अपनी मां के साथ वाराणसी चले गए। 1943 ईस्वी में सर्वेश्वर वाराणसी के क्वींस कॉलेज से इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की। उन्होंने इलाहाबाद से बीए और उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में एमए की परीक्षा पास की। सर्वेश्वर जी ने एजी ऑफिस इलाहाबाद में डिस्पैचर के पद पर 1955 ईस्वी तक कार्य किया। तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना इलाहाबाद से बीए किया और वहीं से उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में एमए की परीक्षा पास की और क्वींस कॉलेज जो वाराणसी में है वहाँ से 1943 ईस्वी में इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना प्रसिद्ध उर्दू शायर ताराशंकर नाशाद के साथ साहित्यिक संस्था परिमल की स्थापना की। उन्होंने ऑल इंडिया रेडियो दिल्ली के हिंदी समाचार विभाग में सहायक संपादक के पद पर 1960 ईस्वी तक कार्य किया। तत्पश्चात वे Lucknow radio station, Bhopal radio station और इंदौर रेडियो स्टेशन से जुड़े रहे। साहित्यिक संस्था परिमल की स्थापना करते हैं उर्दू शायर ताराशंकर नाशाद के साथ मिलकर, और इसके बाद ऑल इंडिया दिल्ली में हिंदी समाचार विभाग में सहायक संपादक के पद पर 1960 ईस्वी तक कार्य किया। इसके बाद Lucknow radio station, Bhopal radio station और इंदौर रेडियो स्टेशन से जुड़े रहे। इसके बाद जानते हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना का साहित्यिक परिचय। इनकी जो रचनाएं काव्य संग्रह है काठ की घंटियाँ उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित होती है। इनका पहला काव्य संग्रह का नाम है काठ की घंटियाँ, जो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित होती है। इसके बाद दूसरा काव्य संग्रह है बांस का पुल, उन्नीस सौ तिरसठ ईस्वी में छपती है। एक सुनी नाव उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में छपती है। गर्म हवाएं उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में प्रकाशित होती है। तो उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में प्रकाशित होने वाली दो काव्य संग्रह है, एक सोनी नाव, दूसरा है गर्म हवाएं। कुआनो नदी उन्नीस सौ तिहत्तर ईस्वी में सर्वप्रसिद्ध इनका जो है कुआनो नदी काव्य संग्रह है। इसके बाद है जंगल का दर्द उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। खूंटियों पर टंगे लोग उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में काव्य संग्रह प्रकाशित होती है। इनके सबसे अधिक सर्वाधिक प्रसिद्ध रचना है काव्य संग्रह है खूंटियों पर टंगे लोग। इस पर उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिलता है। प्रेम कविताएं हैं क्या कहकर पुकारूं, कविताएं प्रसिद्ध कविताएं हैं मेघ आए, कोई मेरे साथ चले, काला कोयल। इनके उपन्यास हैं सोया हुआ जल उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में छपती है। पागल कुत्तों का मसीहा उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। सोया हुआ जल और पागल कुत्तों का मसीहा लघु उपन्यास है और दोनों जो उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। उड़े हुए रंग उर्फ सोने चौखट उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में छपती है। कच्ची सड़क जो उपन्यास है उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। इनका सबसे अधिक लोकप्रिय कहानी संग्रह है अंधेरे पर अंधेरा, जो उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में प्रकाशित होती है। नाटक है इनका बकरी उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। सबसे अधिक मंचित होने वाला नाटक और भारत के और भारत के कई भाषाओं में अनुदित होने वाला, प्रकाशित होने वाला यह बकरी जो नाटक है उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में छपती है। इसमें नेताओं के गांधीवाद के मुखौटों का पर्दाफाश किया गया है इस बकरी नाटक में। इसके बाद अगला नाटक है इनका लड़ाई उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में छपती है। और अब गरीबी हटाओ जो नाटक है उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में प्रकाशित होती है। इनके एकांकी नाटक है कल भात आएगा हवालात, यह एम के रैना के निर्देशन में उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में मंचित की गई। और अगला एकांकी नाटक है रूपमती बाज बहादुर होरी धूम मचोरी। यात्रा संस्मरण भी है कुछ रंग कुछ गंध उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है।
इन्होंने बाल कविता पर भी काम किया है। बतूता का जूता उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। महंगू की टाई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। इनके बाल कविता है बतूता का जूता और महंगू की टाई। इन्होंने बाल नाटक भी लिखा है, भो भो खो खो उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में प्रकाशित होती है। दूसरा बाल नाटक है लाख की नाक उन्नीस सौ उनासी ईस्वी में प्रकाशित होती है। इन्होंने कुछ पुस्तकों का संपादन किया। शमशेर, जो शमशेर बहादुर सिंह से जुड़ा हुआ है, मलयज के साथ उन्नीस सौ इकहत्तर ईस्वी में संपादन किया शमशेर। रूपाम्बरा जो है सच्चिदानंद हीरानंद वासन अज्ञेय के साथ मिलकर उन्नीस सौ अस्सी ईस्वी में संपादित करते हैं रूपाम्बरा को सहायक संपादक के पद पर रहकर। अंधेरों का हिसाब उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में प्रकाशित करते हैं। अंधेरों का हिसाब उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में संपादन करते हैं। और अगला जो है संपादन उन्होंने किया नेपाली कविताएं उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में। रक्त बीज का संपादन किया उन्नीस सौ सतहत्तर ईस्वी में। इसके बाद जानते हैं परीक्षोपयोगी महत्वपूर्ण बिंदु जो आपके परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है। सर्वेश्वर दिनमान पत्रिका के उपसंपादक बने। दिनमान पत्रिका का प्रकाशन उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में प्रारंभ हुआ। सर्वेश्वर जी अज्ञेय के आग्रह पर दिनमान से जुड़े। अज्ञेय जी के साथ पत्रकारिता के क्षेत्र में उन्होंने काफ़ी कुछ सीखा। वे चर्चित बाल पत्रिका पराग के संपादक बने और ये पराग पत्रिका की वे आजीवन मृत्यु पर्यंत संपादक बने रहे। दिनमान में प्रकाशित चर्चे और चरखी स्तंभ के लिए sarveshwar dayal saxena बहुत चर्चित रहे। चर्चे और चरखी जो स्तंभ है, कॉलम है, दिनमान पत्रिका में प्रकाशित होता था। और चर्चे और चरखी जो निबंध संग्रह भी है इनका, जो स्तंभ है जो छपता था उनका एक निबंध संग्रह का नाम भी है चर्चे और चरखे। sarveshwar dayal saxena नई कविता के प्रमुख कवि हैं। इनका पहला कविता काव्य संग्रह है काठ की घंटियाँ, जो उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में प्रकाशित होती है। sarveshwar dayal saxena को खूंटियों पर टंगे लोग के लिए उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला। यह आपके परीक्षा के लिए अति महत्वपूर्ण है। किस पुस्तक पर साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिला? तो खूंटियों पर टंगे लोग, ये जो है काव्य संग्रह है जो उन्नीस सौ तिरासी ईस्वी में साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिलता है। उनके नाटकों में बकरी सर्वाधिक चर्चित हुआ, जिसके सर्वाधिक मंचन हुए।
उनके नाटकों में राजनीतिक विद्रुपताओं और यथास्थितिवाद के खिलाफ तीखा व्यंग्य मिलता है। वे अपने पात्रों के माध्यम से देश की सड़ांध मारती राजनीतिक व्यवस्था पर सीधी चोट करते नजर आते हैं। बकरी नाटक का मंचन, प्रथम मंचन 13 जुलाई उन्नीस सौ चौहत्तर ईस्वी को त्रिवेणी कला संगम नई दिल्ली में किया गया था। भारत सरकार ने आपातकाल के दौरान इस नाटक पर प्रतिबंध लगा दिया गया था, क्योंकि इस नाटक में नेताओं पर, राजनीतिक व्यवस्थाओं पर कटाक्ष किया गया था, व्यंग्य किया गया था। बकरी नाटक पर मॉरिशस देश में भी प्रतिबंध लगा था। नई कविता पत्रिका का प्रकाशन उन्नीस सौ चौवन ईस्वी से प्रारंभ हुआ। इनकी रचनाओं में समसामयिक जीवन मूल्यों की खोज है। सर्वेश्वर दयाल सक्सेना तीसरे तार सप्तक के कवि हैं। पहला तार सप्तक का प्रकाशन अज्ञेय के संपादकत्व में 1943 ईस्वी में हुआ। तीसरे तार सप्तक का प्रकाशन वर्ष उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में होती है। तो सर्वेश्वर दयाल सक्सेना तीसरे तार सप्तक के कवि हैं और तार सप्तक में सात कवियों की रचनाएं, कविताएं संकलित होती हैं। और तार सप्तक के संपादक कौन हुए? सच्चिदानंद हीरानंद वात्सन अज्ञेय। तार सप्तक में सात कवियों की रचनाएं संकलित होती हैं। सर्वेश्वर की कविताएं में उनकी प्रसिद्ध कविताएं दो भागों में प्रकाशित हुई हैं। सोवियत कथा संग्रह में सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की सात कहानियाँ छपती हैं। सर्वेश्वर की भाषा शैली चित्रमय शैली है। तो किस कथा संग्रह में सात कहानियाँ प्रकाशित होती हैं? तो सोवियत कथा संग्रह में। और सर्वेश्वर की कविताएं के नाम से इनकी प्रसिद्ध कविताएं दो भागों में प्रकाशित होती हैं। प्रख्यात आलोचक डॉक्टर कृष्णदत्त पालीवाल के शब्दों में समसामयिक जीवन संदर्भ हो समस्याओं से सीधे जुड़ने के कारण उनकी ताजी संवेदनात्मक क्षमता एक क्षमता संपन्न कवि के काव्य को नवीन विचार दृष्टियों से भरा पूरा बना रही है। कवि कुंवर नारायण के शब्दों में सर्वेश्वर मूलतः अपने तीव्र आवेगों और उत्तेजनाओं वाले व्यक्ति थे, जिनका पूरा असर उनके लेखन और उनके आपसी संबंधों दोनों पर पड़ता था। बौद्धिकता की बारीकियों और काट छाट में वे ज़्यादा नहीं पड़ते थे, जिसे तीव्रता से महसूस करते थे उस पर विश्वास करते और उसे उतनी ही तीव्रता से शब्द देते। यह उनके लेखन की क्षमता है।
कवि रघुवीर सहाय के शब्दों में सर्वेश्वर ने कविता को एक नया रूप दिया और एक नई भाषा की खोज की। इसके बाद जानते हैं सर्वेश्वर दयाल सक्सेना की प्रसिद्ध कविताएं और इन कविताओं के काव्य अंशों से प्रश्न पूछे भी जाते हैं। मामूली आदमी के प्रति उनकी दृष्टि लो, डॉक्टर लोहिया की दृष्टि से प्रेरित है। डॉक्टर राम मनोहर लोहिया। लोहिया के न रहने पर इनकी जो कविताएं हैं, जो गर्म हवाएं काव्य संग्रह में प्रकाशित होती हैं, उन्होंने लिखा है, उसने थूका था इस सड़ी गली व्यवस्था पर, उलट कर दिखा दिया था कालीनों के नीचे छिपा टूटा हुआ फर्श, पहचानता था वह उन्हें जो रंग के चूने कूड़े के कनस्तरों से सभा के बीच खड़े रहते थे। ग्रामीण व्यक्तित्व की झलक सर्वेश्वर की कविताओं में स्पष्ट रूप से देखी जा सकती है। कुआनो नदी की कविताएं इसका प्रमाण है, जिसमें कवि कहते हैं, अभी भी उस लगी की चुभन मैं अपनी पसलियों पर महसूस करता हूँ और एक सूखे चिमड़ा कंकाल का रुखा झुर्रियों वाला हाथ मेरे गालों से छू जाता है, लेकिन तट के कीचड़ में नाव लेकिन तट के कीचड़ में नाव धीरे धीरे जाकर फंस जाती है। फिर एक बदबू सी उठती है और वह नमक और तेल लगी अपनी रोटी चुपचाप खाने लगता है। इनकी प्रसिद्ध कविता है मेघ आए। मेघ आए बड़े बंठन के संवर के, पाहुन जो आए हो गांव में शहर के, पेड़ झुक झांकने लगे गर्दन उचकाए, आंधी चली धुल भागी घाघरा उठाए, बाकी चितवन उठा नदी ठिठकी घूंघट सर के, मेघ आए बड़े बंठन के संवर के। बूढ़े पीपल ने आगे बढ़कर जुहार की, बरस बाद सुधि लिन्ही, बोली अकुलाई लता ओट हो की वार की, हर्ष आया ताल आया पानी परात भर के, मेघ आए बड़े बंठन के संवर के। मेघ आए कविता में कवि ने मेघों की तुलना प्रवासी अतिथि दामाद से की है। ग्रामीण संस्कृति में दामाद के आने पर उल्लास यानी खुशी का जो वातावरण बनता है, मेघों के आने का सजीव वर्णन करते हुए कवि ने उसी उल्लास को दिखाया है। इस कविता में बंठन, पाहुन, उचकाए, ठिठकी, जुहार ये लोक भाषा के शब्द हैं जो ग्रामीण संस्कृति तथा लोक राग से युक्त है। लोकगीतों की तर्ज पर लिखी एक कविता अत्यंत ही सरल है, जिसमें वे ग्रामीण व्यक्ति के गरीबी का गीत गा रहे हैं। इस संदर्भ में निम्नलिखित पंक्तियाँ द्रष्टव्य हैं।
यह कुआनो नदी काव्य संग्रह से संकलित है। खबर लड़ाई की हमको न भाए, दिल घबराए भैया दिल घबराए, सायरन चीख पड़ा कल आधी रात को, मुन्ना मेरा मचल गया नून तेल भात को, रोटी कहाँ ताड़ी का लगाओ दो घूंटा, बीबी तोड़ाए के भाग गई खूंटा। यह जो है लोकगीतों पर आधारित यह कविता है जिसमें गरीबी का रेखांकन किया गया है। खूंटियों पर टंगे लोग जो काव्य संग्रह है जिस पर साहित्य अकादमी का पुरस्कार मिलता है सर्वेश्वर दयाल सक्सेना को, इसमें एक कविता है पिछड़ा आदमी, जिसका अर्थ शीर्षक से ही स्पष्ट है। इसमें कवि तत्कालीन समय की राजनीतिक व्यवस्था पर तगड़ा प्रहार किया है। पिछड़ा आदमी जो कविता है, जब सब बोलते थे वह चुप रहता था, जब सब चलते थे वह पीछे हो जाता था, जब सब खाने पर टूटते थे वह अलग बैठा टूंगता रहता था, जब सब निढाल हो सो जाते वह शून्य में टकटकी लगाए रहता था, लेकिन जब गोली चली तब सबसे पहले वही मारा गया। और महंगू की टाई इनकी जो बाल कविता है, महंगू ने महंगाई में पैसे फूके टाई में, फिर भी मिली न नौकरी औंधे पड़े चटाई में, गिट पिट करके हार गए टाई ले बाजार गए, दस रुपए की टाई उनकी बिकी नहीं दो पाई में। इसमें महंगाई पर कटाक्ष किया गया है महंगू की टाई के माध्यम से। तो इनकी जितनी सारी जो कविताएं हैं उसमें गरीबी की संत्रास और राजनीति की जो सड़ांध व्यवस्था पर है उन्हें ती-, तीखा प्रहार किया है। और इन काव्य पंक्तियों से परीक्षा में प्रश्न भी पूछे जाते हैं। तो वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट कर बताएं। यदि चैनल पर पहली बार आए हैं तो hindi parakh को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुंच सके। वीडियो को लाइक और अपने साथियों के बीच शेयर करें। नमस्कार।